नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों, जो मेटल SECTOR है ना, ये मेक और ब्रेक लेवल पे खड़ा है। अगर ये तिरपन सौ अस्सी, तिरपन सौ पचासी का लेवल नहीं बचा पाता है तो यहाँ पर इक्यावन सौ तक की रेंज खुल जाएगी, जिस कारण आपको कई सारे STOCKS में जो इस इंडेक्स के पार्ट हैं एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। खासकर जे एस डब्ल्यू स्टील जैसे STOCKS जहाँ पर एक बढ़िया ब्रेकडाउन की संभावना बन रही है। आपको थोड़े से ALERT मोड में यहाँ पर ट्रेड करना है। अगर आप पॉजिटिव साइड का ट्रेड ले रहे हो थोड़ा कॉशन रखिएगा। एक चीज़ याद रखिए, ये मेक और ब्रेक लेवल है जहाँ पर अभी इंडेक्स खड़ा है, कई सारे STOCKS खड़े हैं। आपको हाँ, लिस्ट ऑफ STOCKS मिल जाएगी एन एस ई की वेबसाइट पर, आप जाकर चेक कर लीजिएगा। और जहाँ पर भी टेक्निकल सेटअप आपको थोड़ा सा गड़बड़ दिखाई दे वहाँ पर अपने प्लान को अकॉर्डिंगली अरेंज कीजिएगा। जो लोग स्टॉक को शॉर्ट करना चाहते हैं वो थोड़ा सा अरेंज करेंगे अपने स्टॉप लॉसेस को बड़ा, क्योंकि ये STOCKS बड़ा मोमेंटम दिखाते हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, आपको क्या करना है, इस लेवल की अहमियत को समझना है। लेवल की अहमियत इसलिए क्योंकि यहाँ पर STOCKS इधर साइड बड़ा मोमेंटम दिखा सकते हैं। तो आने वाले हफ्ते में अगर आपको स्विंग ट्रेड पॉजिटिव साइड का भी पकड़ना है तो मेटल, मेटल SECTOR पे आपका फोकस होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर ट्रेड जो है आपको बढ़िया मिल सकता है। STOCKS आप एन एस ई की वेबसाइट पर जाकर ढूंढ लीजिएगा, वहाँ से चेक कीजिएगा। अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक हो थोड़ा सा वहाँ पर अपने ट्रेड को अकॉर्डिंगली अरेंज कर लीजिएगा। मैंने सोचा आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूँ। जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं वो आप निकाल सकते हो पिवट पॉइंट वाली वीडियो से, या वॉल्यूम एक्शन ट्रेडिंग वाली वीडियो भी आप देखकर निकाल सकते हो। कई सारे STOCKS में एक बड़ा ब्रेकडाउन हो सकता है, तो थोड़ा ALERT रहिएगा यहाँ पर। बाकी अगर बाजार सपोर्ट कर देगी तब तो कोई दिक्कत होगी नहीं, बाजार अगर सपोर्ट नहीं करेगी तो ही दिक्कत होगी, और उसके लिए आपको पहले से तैयारी बनाकर रखनी चाहिए। कुछ न्यूज वाले STOCKS जैसे वेदांत वगैरह, वहाँ पर आप, अ, अवॉइड कर सकते हो ट्रेड करना है, क्योंकि कब कौन सा मोमेंटम आ जाए आप नहीं डिकोड कर सकते हो। और कुछ STOCKS तो काफ़ी छोटे हैं, अ, वहाँ पर आपको ट्रेड ही नहीं करना है। कोशिश यही कीजिएगा जो, अ, STOCKS इंडेक्स के पार्ट है आप वहीं पर ट्रेड लीजिए अगर ले रहे हो, और अगर शॉर्ट साइड का ट्रेड ले रहे हो स्टॉप लॉस तो आपको बड़ा रखना ही पड़ेगा, चाहे आप लॉन्ग कर रहे हो चाहे आप शॉर्ट कर रहे हो, क्योंकि ये STOCKS काफ़ी वोलाटाइल होते हैं, इनका बीटा काफ़ी हाई होता है। निफ्टी के मुकाबले ये ज़्यादा बड़ा मोमेंटम दिखाते हैं। अभी इतना ही, जल्दी मिलेंगे ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। STOCKS पे अपनी भी आप रिसर्च जरूर करते रहा कीजिए, क्योंकि ये लंबी छुट्टी मिलती है तो आपको नॉलेज ज़रूर गेन करना चाहिए। ठीक है, वीडियो, वीडियोज़ जो है देखिएगा, अगर आप वहाँ से लेवल्स निकालोगे काफ़ी आपकी मदद भी होगी। अभी इतना ही, नमस्कार। एक चीज़ याद रखना, एक चीज़, एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ। जैसे जे एस डब्ल्यू स्टील में आप देखिए, देख रहे हो ना, ये लगातार पॉजिटिव रैली आ गई थी, ठीक है, ये लगातार पॉजिटिव रैली आ गई थी, अचानक से स्टॉक लगातार गिरा था, अचानक से स्टॉक लगातार गिरा था, ऐसे ही अचानक से स्टॉक लगातार भागा था, ऐसे ही चार पाँच दिन कुछ अचानक से हो सकता है, मतलब लगातार लगातार हो सकता है, तेजी ही बन जाए, क्योंकि मेक और ब्रेक लेवल है, इसलिए मैंने ये बात कही है। थोड़ा आपको नज़र बनाकर रखनी है अगले आठ दस दिन तक, ठीक। बाकी अभी इतना ही, मिलते हैं जल्दी, नमस्कार।